इतनी मुश्किल से जिस तरीके से वो औरत निकल रही है आज के इस दुनिया में जहां पर वो बच्चों को पैदा करती है पैदा करने के बाद वो उसी कोख को गंदा कर देते हैं जिन वेसे वो निकलते हैं वो भूल जाते हैं इस मर्यादा को कि ये वो ही मा है जिनोंने इन बच्चों को जनम दिया है आज हम लोग बाहर निकलते हैं, धरना देते हैं, बोलते हैं, कुछ देनों बाद घर में बैठ जाते हैं हमारी को क्या लेना देना है, तो दूसरे के घर की बात है, दूसरे की बेटी है कहां से आई ये सब लोग ये भूल गए हम लोग कि आज अगर इस औरत की इज़त आप लोगों ने नहीं करें तो ये औरत इस दुनिया से एक्स्टेंट हो जाएगी इसको आप देखेंगे नहीं इस माँ को ढूरते रह जाएंगे वो माँ जो कई रोल अदा करती है पैदा होने से कई रोल अदा करती है आप लोगों को इस लेवल तक लेकर आकर आई है कभी आप उचिया देखिये आप उनकी तरफ एक पारी बच्पन से लेकर आपके मरने तक आपके बोड़ापे तक अगर वो जिन्दा रहे ली तो वो आपको उस लेवल तक हमेशा देखेगी कि जहां पर उसको ये लगे कहाँ ये मेरा बच्चा है क्या आप लोग भी अपनी माँ के तरफ देखकर वो खुशी महसूस करते हैं उस मा की इजद कितने बंदे करते हैं आज आप इस देखी इस दुनिया में आज हम इस हर जगा पर रेप ससाइटी इसको देख रहे हैं हमारी देहली क्यों हमें ये सुनने को महसूस होता है क्यों हम इस चीज़े यहां सुन रहे हैं कि एक रेप देहली है ये एक मा की जहां duty है, वहाँ एक बच्चों की भी तो duty है कि अपनी मा को कैसे ठख कर रखना है, अपनी बेहन को कैसे सिर्फ बेहन नहीं, उसकी girlfriend हो सकती है, उसकी बीवी हो सकती है किसी और की औरत पर वो बुरी नजर डालना मुझे नहीं लगता कि ये चीज एक अच्छे घराने के लड़के करते है education, अगर आप लोग के पास है, तो उसको दिखाई है मैं अगर दरखास करूँ गयर एक मा से, जो society में, जो अपने घर में ये हमें अपनी लड़ाई, अपने घर उसके शुरू करनी है किसी भी आदमी का वो जुल्म न सहे अपने उसके कि अगर आज आप वो जुल्म सहे तो कल को यही चीज आपके उपर हावी हो जाती है हम अपने हाथ काट कर उनको देखते हैं मैं ये नहीं कहरें कि अब आदी बन जाएं पर कम से कम आप अपने विए लड़े, अपने घर में लड़े लड़का और लड़की के बीच में डिफरेंस ना लेकर आएं लड़की को लड़का बनाने की कोशिश कीजिए मुश्किड है आज के समाने में बहुँद पर हमें अपने बच्चो के साथ खड़ा होना होगा अभी ही मैंने एक रिसंट्री केस देखा है जो थूआउट आज मैं एक क्रिमिनल साइकोलजिस्ट भी रही हूं और यह आज पर लड़की का नहीं है आपने अभी केस देखा है जिसमें सोडमाइजेशन हुआ है ट्यूटर ने कर रहे एक लड़के का भी किया है इस तरीके से आप यह बात समझीए एक 57 येर ओल्ड जिस आदमी का दिमाग गंदा हो चिका है यह गंदा नहीं है यह हम लोग उसे गंदा करने पर मजबूर कर देते हैं क्यों? उसका पहला केस नहीं है यह पेडोफाइल का यह बहुत टाइम से चलता आ रहा है हम सिरफ उसको पकड नहीं पाते हमें अपने बच्चों पर ही सिरफ विजलेंस नहीं रखनी है मैं यह पांच मिनट जरूर लूँगी क्योंकि आज मैं आप लोग के बीच में हूँ तो यह विजलेंस सिरफ हमें अपने आसपास नहीं अपने घर में तो कि आपने कई जगाओं पर देखा है हम लोग आज देख रहे हैं घर में जो हमारे जान पचान के लोग हैं वो सबसे ज़ादा रेप कमिट कर रहे हैं सबसे ज़ादा सेक्शनल असौल है यहाँ पर बच्चों को आप इस तरीके से एसकॉर्ट ना करें किसी आदमी के साथ मैं अभी भी देखती हूँ नर्सरी स्कूल के बच्चे छोटे छोटे बच्चे जो हैं एक मेल अस्कॉर्ट के साथ जाते हैं नुक्लियर फैमिली हमारी इतनी आज चुकी है नुक्लियर फैमिली में होने के बाद यहाँ पर पेरिट्स के पास वक्त नहीं है बच्चे आपके जो हैं नौक्त नाई के साथ बेखे रहते हैं इसलिए पॉन कितनी क्लिपिंग्स आ गई हैं बच्चों को दिखाते हैं बच्चों को उनको डरते हैं उनको डरा देते हैं पारे मावाप के साथ ये होगा, ये होगा, आप अपने बच्चों के साथ खड़े हो ये, अपने बच्चों को वो एक ट्रस्ट दीजिए, कि आप मेरे पास आकर बात कर सकते हैं, प्लीज बच्चों में behavioral changes देखिए, कि कहां पर बच्चा अगर आपके बात करने के दोरान जगा में जाने की बात कर रहा है, नहीं जाना चाहता है, वहाँ पर डर डरा सा महसूस करता है, boy या girl, ये बात आप देखें कि इस वकत दोरों के साथ ये cases चल रहे हैं, संभाल लीजी अपने बच्चों को, संभाल लीजी अपनी औरतों को, ये वक्त ऐसा है, कि जहां पर ह जा रहे हैं, पर वो एक modern figure नहीं है, हम खतम कर देंगे अपने आपको, ये इंडियन कल्चर खतम हो रहा है, ये अपने घरों से शुरुआत कीजिए, बाहर इंडिया गेट पर जाके धरने देने से कुछ नहीं होने वाला, अपनी इज़त अपने हाथ में है, अपने घरों म के ब्रुटालिटी को, असॉल्ट को बंद कीजिए, मैं चाहती हूं कि हर एक और घर के अंदर से एक अपनी mother-in-law के साथ, अपनी ननन्त के साथ, अपने हिस साथ, अपनी बेटी के साथ, खड़े होए और उस male के against बोले, कि अब बस बहुत हो गया, क्योंकि ये शुरुआत गर से है, पोलिस कहां से आई है, पार्लिमेंट कहां से आई है, क्यामनेंट कहां से फार्म होई है, एक एक बंदा, क्रिमिनल्स कहां से आ रहे है हमारी सुसाइटी से, हम लोग ने उनको पैदा किया है, क्योंकि हम लोग के पास वक्त नहीं है, एजुकेशन नहीं दे पाते Sexual education proper नहीं है जो एक sex education आप अपने बच्चे को दे सकते हैं वो कोई भी नहीं दे सकता प्लीज इसको एक टाबू मत बनाएं अपने बच्चों को sex education घर में तरीके से प्रिवाइट करें अगर बच्चा आप से आकर पूछता है तो there are thousands of ways telling that child की sex क्या चीज है आप इतने छोटे छोटे बच्चे भी रेक पूछते है awareness that is there, the awareness is there you have to go ahead and tell your kids there are thousands of things you can do it पर अगर आप वो knowledge नहीं देंगे तो वो porn pictures देखेंगे क्यों है यहीं चीजें है थोड़ा vigilant रही अपने बच्चों के ऊपर आप मना नहीं कर सकते क्योंकि बीस-बीस रुपे में बिकरी है यहां पर भी आप चले जाएंगे तो बाहत दस जगा पर बिकरी है आप उनको पर विजिलेंट नहीं कर सकते मेरी भी दो लड़के है I am really proud of these two boys शायद इसी लिए क्योंकि मैं कहूंगी yes because I am their mother मैं अपने बच्चों को बच्चपन से वो थपड पारा है वो थपड जो आज तक हम ने खशाद वो कहते हैं ने कि मा गरी थपड तु मुझे बहुत पहले मार चुकी होती तो आज मैं इस तरह की कर नहीं होता अपने बच्चों में वो चीज ढूंडिये जहां वो गल्ती करते हैं reward और punishment हमारे psychology में रहा है throughout reward और punishment hand in hand चलता है जब बच्चे ने अच्छे काम करें तो आप में पैसों की बचार करती और जब उसने गलत किया तब भी पैसों की बचार करती corruption यहां दे दिया बहां दे दिया बहां कर दिया उसको समझाइए कि वो चीज गलत है जो उसने करा है असक्टेंस, रिस्पंस, कितने लड़कें आज की डेट में रिस्पॉंसिबिलिटी लेते हैं वो कपड़ा उतारना जानते हैं क्या किसी औरत को कपड़ा पहनाना भी जानते हैं क्यों? क्योंकि यह हमारे घर की सोसाइटी में यही है हम यह कितने आदमी है जिन लोगों ने उस लड़की को भी 16 दिसंबर के दामेनी के इस के अंदर बचाया वो भी तो एका लड़का है आपके आसपास आपके भाई आपके हस्पिन आपके फ्रेंग्स उनमें भी तो है तो जो जरूरी तो नहीं है कि सारे लड़के गंदे हैं नहीं बट आइवाट कि इन लड़कों को मैं गुजारश करूंगी मेट्रों के अंदर आसपास कहीं पर भी आप देखें लौ तो बाद में आएगा लौ तो बाद में आगगा और कितने बंदों को ग्राउंड लेवल पे लौ पता है जो आपके घरों में काम करते हैं दूर वाले हैं कपरे दोने में इन लोह उपको लॉग के बारे में अंदाजा नहीं है यह आते हैं कमिट करते हैं और शायद जिरोटिक्शन की वज़ज़ से यह बहार निकल के जाते हैं तो विलिस नो टेरेटरी जो पुलिस उसको उनको ढूट पाएगी पर जब आप जिस दौरान उनको घरों में रखते हैं उनकी पूरी तहकीकात कीजिए उनको देखिए अपने बच्चे आपके यहां से वहां जा रहे हैं वहां पर आप देखिए कि वहां पर किसके साथ आपके बच्चे जा रहे हैं टाक्सी में इस जगहां पर दौरान स्कू प्लीज अगर आप आसपास किसी औरत की इस तरीके से बेस्ती होते देखिए तो आप गाड़ी से उतलिए उतर के एक बारी उस आदमी को धंका दीजिए और उसको बताइए तुम्हारी वजह से ये कौम खराब हो रही है औरत का रास्ता जिस नहीं है दिल है उसके थुरू ज पहर मांगना है उसे लेना है अपनी संदलिए तो उसे प्यास से हासिल कीजिए जबरतस्ती से नहीं थैंक यू